C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ छः, Meri Maa.
पृष्ठ संख्या इक्यावन।
श्री राम प्रसाद बिस्मिल बड़े होनहार नौजवान थे, गजब के शायर थे, देखने में भी बहुत सुंदर थे, योग्य बहुत थे। जानने वाले कहते हैं कि यदि किसी और जगह या किसी और देश या किसी और समय पैदा हुए होते तो Sena Adhyaksh बनते। ये कहना है हमारे देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह का बिस्मिल के बारे में। राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म जब हुआ, उस समय भारत पर अंग्रेजों का आधिपत्य था। बिस्मिल छोटी सी आयु से ही भारत की स्वतंत्रता के लिए अंग्रेजों से लड़ते रहे। अंग्रेजों ने उन्हें जेल भेज दिया और Fansi की सजा दे दी। जेल में भी उन्होंने अंग्रेजों के अनेक Atyachaar सहे। जेल में रहते रहते ही उन्होंने चोरी छिपे अपनी Atamkatha लिखी और अंग्रेजों से बचते बचाते जेल से बाहर भेजते रहे। उनके साथियों ने उसे प्रकाशित भी करवा दिया। इसका नाम रखा गया निज जीवन की एक छटा। इस पुस्तक ने अंग्रेजों के होश उड़ा दिए। लोगों में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रोध और बढ़ गया। इस तरह इस Atamkatha के कारण अंग्रेज बिस्मिल को Fansi देने के बाद भी उन्हें हरा न सके। इस Atamkatha के माध्यम से आज भी बिस्मिल हमारे मस्तिष्क में जीवित हैं। आज भी ये Atamkatha लोगों को प्रेरित करती है। क्या आप भी उनकी Atamkatha को पढ़ना चाहते हैं? क्या कहा? हाँ, तो यहाँ प्रस्तुत है उसी Atamkatha का एक अंश।
लखनऊ कांग्रेस में जाने के लिए मेरी बड़ी इच्छा थी। दादाजी और पिताजी तो विरोध करते रहे, किंतु माताजी ने मुझे खर्च दे ही दिया। उसी समय शाहजहांपुर में Sewa- Smiti का आरंभ हुआ था। मैं बड़े उत्साह के साथ Sewa- Smiti में सहयोग देता था। पिताजी और दादाजी को मेरे इस प्रकार के कार्य अच्छे न लगते थे, किंतु माताजी मेरा उत्साह भंग न होने देती थीं, जिसके कारण उन्हें अक्सर पिताजी की डांट फटकार तथा दंड सहन करना पड़ता था। पृष्ठ संख्या बावन। वास्तव में मेरी माताजी देवी हैं। मुझमें जो कुछ जीवन तथा साहस आया, वो मेरी माताजी तथा गुरुदेव श्री सोमदेव जी की कृपाओं का ही परिणाम है। दादी जी और पिताजी मेरे विवाह के लिए बहुत Anurodh करते, किंतु माताजी यही कहती कि शिक्षा पा चुकने के बाद ही विवाह करना उचित होगा।
माताजी के Protsahan तथा सद्व्यवहार ने मेरे जीवन में वो दृढ़ता उत्पन्न की कि किसी आपत्ति तथा संकट के आने पर भी मैंने अपने संकल्प को न त्यागा। एक समय मेरे पिताजी दीवानी मुकदमे में किसी पर दावा करके वकील से कह गए थे कि जो काम हो वो मुझसे करा लें। कुछ आवश्यकता पड़ने पर वकील साहब ने मुझे बुला भेजा और कहा कि मैं पिताजी के हस्ताक्षर वकालतनामे पर कर दूँ। मैंने तुरंत उत्तर दिया कि ये तो धर्म विरुद्ध होगा, इस प्रकार का पाप मैं कदापि नहीं कर सकता। वकील साहब ने बहुत समझाया कि मुकदमा खारिज हो जाएगा, किंतु मुझ पर कुछ भी प्रभाव न हुआ, न मैंने हस्ताक्षर किए। अपने जीवन में हमेशा सत्य का आचरण करता था, चाहे कुछ हो जाए, सत्य बात कह देता था। ग्यारह वर्ष की उम्र में माताजी विवाह कर शाहजहांपुर आई थीं। उस समय वो नितांत Ashikshit एक ग्रामीण कन्या के समान थीं। शाहजहांपुर आने के थोड़े दिनों बाद दादी जी ने अपनी छोटी बहन को बुला लिया। उन्होंने माताजी को Grahkarya की शिक्षा दी।
इस पृष्ठ के निचले भाग में तीन महिलाएँ हैं जो अपने घरेलू काम कर रही हैं। उनके चेहरे का मुख्य भाव शांति और संतोष का है।
पृष्ठ संख्या तिरपन। थोड़े दिनों में माताजी ने घर के सब कामकाज को समझ लिया और भोजनादि का ठीक ठीक प्रबंध करने लगी। मेरे जन्म होने के पाँच या सात वर्ष बाद उन्होंने Hindi पढ़ना आरंभ किया। पढ़ने का शौक उन्हें खुद ही पैदा हुआ था। मोहल्ले की सखी सहेली जो घर पर आया करती थीं, उन्हीं में जो शिक्षित थीं, माताजी उनसे अक्षर बोध करती। इस प्रकार घर का सब काम कर चुकने के बाद जो कुछ समय मिल जाता उसमें पढ़ना लिखना करती। परिश्रम के फल से थोड़े दिनों में ही वो देवनागरी पुस्तकों का अध्ययन करने लगी। मेरी बहनों को छोटी आयु में माताजी ही शिक्षा दिया करती थीं। जब से मैंने आर्य समाज में प्रवेश किया, माताजी से खूब वार्तालाप होता। उस समय की अपेक्षा अब उनके विचार भी कुछ उदार हो गए हैं। यदि मुझे ऐसी माता न मिलती तो मैं भी अति साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह करता। शिक्षादि के अतिरिक्त क्रांतिकारी जीवन में भी उन्होंने मेरी वैसी ही सहायता की है जैसी मेजनी को उनकी माता ने की थी। माता जी का सबसे बड़ा आदेश मेरे लिए यही था कि किसी की प्राण हानि न हो। उनका कहना था कि अपने शत्रु को भी कभी Prandand न देना। उनके इस आदेश की पूर्ति करने के लिए मुझे मजबूरन दो एक बार अपनी प्रतिज्ञा भंग करनी पड़ी थी।
Janamdatri जननी, इस जीवन में तो तुम्हारा ऋण उतारने का प्रयत्न करने का भी अवसर न मिला। इस जन्म में तो क्या, यदि मैं अनेक जन्मों में भी सारे जीवन प्रयत्न करूँ तो भी तुमसे उऋण नहीं हो सकता। जिस प्रेम तथा दृढ़ता के साथ तुमने इस तुच्छ जीवन का सुधार किया है, वो अवर्णनीय है। मुझे जीवन की प्रत्येक घटना का Smaran है कि तुमने जिस प्रकार अपनी देववाणी का उपदेश करके मेरा सुधार किया है।
इस पृष्ठ के निचले भाग में दाईं ओर एक चित्र है, जिसमें एक महिला और एक बालक हैं। बालक के हाथ में किताब है और दोनों महिला और बालक एक खास दिशा की ओर इशारा कर रहे हैं।
पृष्ठ संख्या चौवन। तुम्हारी दया से ही मैं देश सेवा में संलग्न हो सका। धार्मिक जीवन में भी तुम्हारे ही Protsahan ने सहायता दी। जो कुछ शिक्षा मैंने ग्रहण की, उसका भी श्रेय तुम्ही को है। जिस मनोहर रूप से तुम मुझे उपदेश करती थी, उसका स्मरण कर तुम्हारी मंगलमयी मूर्ति का ध्यान आ जाता है और मस्तक झुक जाता है। तुम्हें यदि मुझे ताड़ना भी देनी हुई तो बड़े स्नेह से हर बात को समझा दिया। यदि मैंने धृष्टतापूर्ण उत्तर दिया, तब तुमने प्रेम भरे शब्दों में यही कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे वो करो, किंतु ऐसा करना ठीक नहीं, इसका परिणाम अच्छा ना होगा। जीवनदात्री, तुमने इस शरीर को जन्म देकर केवल Paalan - Poshan ही नहीं किया, बल्कि आत्मिक, धार्मिक तथा सामाजिक उन्नति में तुम ही मेरी सदैव सहायक रहीं। जन्म जन्मांतर परमात्मा ऐसी ही माता दें। महान से महान संकट में भी तुमने मुझे अधीर नहीं होने दिया। सदैव अपनी प्रेम भरी वाणी को सुनाते हुए मुझे Santvana देती रही। तुम्हारी दया की छाया में मैंने अपने जीवन में कोई कष्ट अनुभव न किया। इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तथा ऐश्वर्य की इच्छा नहीं, केवल एक इच्छा है, वो ये कि एक बार Shradhapurvak तुम्हारे चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना लेता। किंतु ये इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती और तुम्हें मेरी मृत्यु की दुख भरी खबर सुनाई जाएगी। माँ, मुझे विश्वास है कि तुम ये समझकर धैर्य धारण करोगी कि तुम्हारा पुत्र माताओं की माता या भारत माता की सेवा में अपने जीवन को बलि देवी की भेंट कर गया और उसने तुम्हारी कोख कलंकित न की, अपनी प्रतिज्ञा पर दृढ़ रहा। जब स्वाधीन भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो उसके किसी पृष्ठ पर Ujjawal अक्षरों में तुम्हारा भी नाम लिखा जाएगा।
गुरु गोविंद सिंह जी की धर्मपत्नी ने जब अपने पुत्रों की मृत्यु की खबर सुनी तो बहुत प्रसन्न हुई थी और गुरु के नाम पर धर्म रक्षार्थ अपने पुत्रों के बलिदान पर मिठाई बांटी थी। Janamdatri, वर दो कि अंतिम समय भी मेरा हृदय किसी प्रकार विचलित न हो और तुम्हारे चरण कमलों को प्रणाम कर मैं परमात्मा का Smaran करता हुआ शरीर त्याग करूँ। लेखक राम प्रसाद बिस्मिल।
पृष्ठ संख्या पचपन। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक चौकोर बना हुआ है, जिसकी बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा है, लेखक से परिचय। दाईं ओर लेखक का चित्र है, जिसके नीचे लिखा है अठारह से 1927। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अनेक क्रांतिकारी वीरों ने अपना बलिदान दिया। सरफरोशी की तमन्ना जैसा तराना लिखने वाले राम प्रसाद बिस्मिल भी उन्हीं क्रांतिकारियों में से एक थे। मात्र तीस वर्ष की आयु में अंग्रेज़ सरकार द्वारा उन्हें Fansi पर लटका दिया गया। असाधारण प्रतिभा के धनी राम प्रसाद बिस्मिल एक अच्छे कवि और लेखक भी थे। उन्होंने अनेक पुस्तकें लिखीं, जिनमें उनकी आत्मकथा काफ़ी चर्चित रही। मेरी माँ उनकी आत्मकथा का ही एक अंश है।
पाठ से, मेरी समझ से, क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, किंतु ये इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती। बिस्मिल को अपनी किस इच्छा के पूर्ण न होने की आशंका थी? एक, भारत माता के साथ रहने की। दो, अपनी प्रतिज्ञा पर दृढ़ रहने की। तीन, अपनी माता की जीवन पर्यंत सेवा करने की। या चार, भोग विलास तथा ऐश्वर्य भोगने की। अब आप सटीक उत्तर के सामने तारा बनाइए। दो, राम प्रसाद बिस्मिल की माँ का सबसे बड़ा आदेश क्या था? एक, देश की सेवा करें। दो, कभी किसी के प्राण न लेना। तीन, कभी किसी से छल न करना। या चार, सदा सच बोलना। ख, अब अपने मित्रों के साथ तर्कपूर्ण चर्चा कीजिए कि आपने यही उत्तर क्यों चुने। पृष्ठ संख्या छप्पन।
पंक्तियों पर चर्चा। पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें पढ़कर समझिए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? कक्षा में अपने विचार साझा कीजिए और लिखिए। क, यदि मुझे ऐसी माता न मिलती तो मैं भी अति साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह करता। ख, उनके इस आदेश की पूर्ति करने के लिए मुझे मजबूरन दो एक बार अपनी प्रतिज्ञा भंग भी करनी पड़ी थी।
मिलकर करें मिलान। पाठ में से चुनकर कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें इनके सही अर्थ या संदर्भों से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट, पुस्तकालय या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। बाईं तरफ़ के भाग में लिखा है शब्द और दाईं तरफ़ के भाग में लिखा है अर्थ या संदर्भ। शब्द शीर्षक के नीचे लिखे हैं शब्द एक देवनागरी, दो आर्य समाज, तीन मेजनी और चार गोविंद सिंह। अर्थ या संदर्भ शीर्षक के नीचे लिखे हैं ये वाक्य। एक, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। दो, इटली के गुप्त राष्ट्रवादी दल का सेनापति, इटली का मसीहा था, जिसने लोगों को एक सूत्र में बांधा। तीन, महर्षि दयानंद द्वारा स्थापित एक संस्था। और चार, भारत की एक भाषा लिपि, जिसमें Hindi, संस्कृत, मराठी आदि भाषाएँ लिखी जाती हैं।
सोच विचार के लिए पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और दिए गए प्रश्नों के बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए।
पृष्ठ संख्या सत्तावन।
एक, बिस्मिल की माताजी जब ब्याह कराई तो उनकी आयु काफ़ी कम थी। क, फिर भी उन्होंने स्वयं को अपने परिवार के अनुकूल कैसे ढाला? ख, उन्होंने अपनी इच्छा शक्ति के बल पर स्वयं को कैसे शिक्षित किया? दो, बिस्मिल को साहसी बनाने में उनकी माताजी ने कैसे सहयोग दिया? तीन, आज से कई दशक पहले बिस्मिल की माँ शिक्षा के महत्व को समझती थीं। बताइए कैसे? चार, हम कैसे कह सकते हैं कि बिस्मिल की माँ स्वतंत्र और उदार विचारों वाली थीं?
Atamkatha की रचना। ये पाठ राम प्रसाद बिस्मिल की Atamkatha का एक अंश है।
Atamkatha यानी अपनी katha. दुनिया में अनेक लोग अपनी Atamkatha लिखते हैं, कभी अपने लिए तो कभी दूसरों के पढ़ने के लिए। क, इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और अपने अपने समूह में मिलकर इस पाठ की ऐसी पंक्तियों की सूची बनाइए जिनसे पता लगे कि लेखक अपने बारे में कह रहा है। ख, अपने समूह की सूची को कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए।
शब्द प्रयोग तरह तरह के। क, माताजी उनसे अक्षर बोध करती। इस वाक्य में अक्षर बोध का अर्थ है अक्षर का बोध या ज्ञान। एक अन्य वाक्य देखिए, जो कुछ समय मिल जाता उसमें पढ़ना लिखना करती। इस वाक्य में पढ़ना लिखना अर्थात पढ़ना और लिखना। हम लेखन में शब्दों को मिलाकर छोटा बना लेते हैं, जिससे समय, स्याही, कागज़ आदि की बचत होती है। संक्षेपीकरण मानव का स्वभाव भी है। इस पाठ से ऐसे शब्द खोजकर सूची बनाइए।
पृष्ठ संख्या अट्ठावन, पाठ से आगे। आपकी बात। क, राम प्रसाद बिस्मिल के मित्रों के नाम खोजिए और स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी भागीदारी पर कक्षा में चर्चा कीजिए। ख, यहाँ लिखे बिंदुओं को आधार बनाते हुए अपनी माँ या अपने अभिभावक से बातचीत कीजिए और उनके बारे में गहराई से जानिए कि उनका प्रिय रंग, भोज्य पदार्थ, गीत, बचपन की यादें, प्रिय स्थान आदि कौन-कौन से थे। उदाहरण के लिए, एक, आपका जन्म कहाँ हुआ था? दो, आपकी प्रिय पुस्तक का नाम क्या है?
पुस्तकालय या इंटरनेट से। आप पुस्तकालय से राम प्रसाद बिस्मिल की Atamkatha खोज कर पढ़िए। देशभक्तों से संबंधित अन्य पुस्तकें जैसे उनके पत्र, Atamkatha, जीवनी आदि पढ़िए और अपने मित्रों से साझा कीजिए।
शब्दों की बात। आप अपनी माँ को क्या कहकर संबोधित करते हैं? अन्य भाषाओं में माँ के लिए प्रयुक्त संबोधन और माँ के लिए शब्द ढूंढिए। क्या उनमें कुछ समानता दिखती है? हाँ, तो क्या? आज की पहेली। यहाँ दी गई वर्ग पहेली में पाठ से बारह विशेषण दिए गए हैं। उन्हें छांटकर पाठ में रेखांकित कीजिए। पृष्ठ संख्या उनसठ। इस पृष्ठ पर।
एक वर्गाकार तालिका दी गई है। इस तालिका की छह पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति में अक्षर हैं मम, ग, ल, म, य, ल। दूसरी पंक्ति में अक्षर हैं प्र, ते, क, नो, छो, टी। तीसरी पंक्ति के अक्षर हैं धा, ज्ञा, र, ह, खु, ब। चौथी पंक्ति के अक्षर हैं मृ, सा, धा, र, ण, णा। पांचवी पंक्ति के अक्षर हैं क, दु, ख, भ, री, प। और छठी पंक्ति के अक्षर हैं म, हा, न, स्वा, धी, न। अब आपको इस वर्ग पहेली में से विशेषणों को छांटकर लिखना है और उन्हें रेखांकित करना है।
झरोखे से। यहाँ पर पृष्ठ के निचले भाग में एक चौकोर है, जिसकी बाईं ओर हमारे भारत देश के वीर सैनिकों के चित्र हैं। पाँच सैनिकों में से एक के हाथ में भारतीय झंडा भी है। इसी चौकोर में दाईं ओर लिखा है, ऐ मातृभूमि, ऐ मातृभूमि, तेरी जय हो, सदा विजय हो। प्रत्येक भक्त तेरा सुख शांति कांतिमय हो। अज्ञान की निशा में, दुख से भरी दिशा में, संसार के हृदय में तेरी प्रभा उदय हो। तेरा प्रकोप सारे जग का महाप्रलय हो। तेरी प्रसन्नता ही आनंद का विषय हो। वो भक्ति दे कि बिस्मिल सुख में तुझे ना भूले। वो शक्ति दे कि दुख में कायर ना ये हृदय हो। कवि राम प्रसाद बिस्मिल।
खोजबीन के लिए मां से संबंधित पाँच रचनाएँ पुस्तकालय से खोजें और अपनी पत्रिका बनाएँ।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.